Hello everyone, I am Manisha, welcome to Upward Study. तो आज हम बात करने वाले हैं खुशियारा एंड तीस्ता रिवर्स की। देखिए आपके ना प्रीलिम्स जो पेपर है उसमें कुछ की एरियाज होते हैं जहाँ से हमेशा क्वेश्चन आता है, ठीक है। चाहे आप एचएस की बात कर लो, चाहे आप यूपीएससी की बात कर लो, और बेसिकली यूपीएससी तो फिर बहुत ही ज़्यादा वाइड है और वो कई सारी चीज़ें और भी यहाँ पर इंक्लूड कर लेता है, या फिर आप एनटी की बात कर लो, तो सब एग्जाम्स के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि river system is that key area जहाँ से सवाल हर पेपर में बनता ही बनता है। चाहे आपने CDS का पेपर अभी देखा होगा, है ना, या फिर आपने एनडीए का पेपर देख लिया होगा, ठीक है, या फिर कई भी कोई भी पेपर होते हैं उसमें जो है वो रिवर सिस्टम ज़रूर आता है। तो मैंने इसको जो है वो ये, क्योंकि अभी रिसेंटली बांग्लादेश और इंडिया के बीच में जो है वो एग्रीमेंट चल रहे हैं इन रिवर्स के वाटर शेयरिंग के रिगार्डिंग, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट हो गया है। तो I am covering these rivers in detail. तो आपने जो है वो इस वीडियो को ज़रूर अच्छे से देखना है। जो चीज़ समझ में नहीं आती कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हैं। बात करते हैं खुशियारा रिवर की। तो आप देख सकते हैं कि ये आपका, अच्छा एक चीज़ है कि जब हम इंडिया के मैप की बात करते हैं तो आपको पता है कि यहाँ से जो है, ठीक है, कैलाश रेंज से आपकी ब्रह्मपुत्र रिवर जो है वो आती है, अरुणाचल प्रदेश में एंटर करती है और इस तरह से जो है वो ये आगे को जाती है। बेसिकली यहाँ सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से निकलती है तीस्ता नदी। ये आपकी कौन सी तीस्ता रिवर निकलती है सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से, ठीक है। यहाँ पर जो है वो ब्रह्मपुत्रा का नाम जमुना हो जाता है। यहाँ पर यारलंग सांगपो, यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा, यहाँ पर जमुना, ठीक है, यमुना नहीं जमुना। और फिर ये गंगा आकर के इसमें मिलती है तो ये पद्मा बन जाती है। फिर यहाँ से जो है वो बराक नदी इसमें मिलती है और बराक नदी के मिलने पर ये मेघना नदी बन जाती है और ये मेघना नाम का डेल्टा बनाती है, यानी सुंदरवन डेल्टा जो है वो यहाँ पर फॉर्म होता है। तो ये पूरा का पूरा ब्रह्मपुत्र रिवर का कोर्स है। अभी हम इसी को बेस मानते हुए चीज़ों को कवर करेंगे। तो आप इस मैप में यहाँ पर देख सकते हैं कि ब्रह्मपुत्र आ रही है, यहाँ से ये आपकी बराक रिवर आ रही है और बराक के बिल्कुल पास से ही यहाँ पर ये नदी जो है ये खुशियारा रिवर है और ये सुरमा। तो इन्हीं एरिया की हम यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये आपका मणिपुर है और ये आपकी आगे क्या खुशियारा नदी, खुशियारा नदी आए और इसमें जो है वो यहाँ पर सुरमा मिल जाती है, ठीक है, और ये आगे को बढ़ती है और फिर यहाँ पर आपकी बराक आ जाती है, ठीक है, बराक जो है वो यहाँ से आपकी आ जाती है, ओके। तो इसी में ये जो है वो यहाँ पर जुड़ती हैं और फिर आपकी ये आगे जा कर के जो है वो ब्रह्मपुत्रा में मिलती है बांग्लादेश में और फिर मेघना नदी का निर्माण हो जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ है जो कि आपने इसको याद रखना है। तो खुशियारा रिवर क्या है, एक डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर है आपकी बांग्लादेश और असम में। देखिए आपकी नदियाँ जो है वो दो तरह की होती हैं, एक होती है ट्रिब्यूटरी एक होती है डिस्ट्रीब्यूटरी। ट्रिब्यूटरी जो ट्रिब्यूट करती है, यानी कि ये नदी है इसमें आकर के मिली वो ट्रिब्यूटरी होती है। डिस्ट्रीब्यूटरी जो कि इससे डिस्ट्रीब्यूट होती है, यानी कि ये नदी है, नदी से जुदा हुई जो वो होती है डिस्ट्रीब्यूटरी, ठीक है। ट्रिब्यूटरी को हम हिंदी में बोलते हैं सहायक नदी और डिस्ट्रीब्यूटरी को हम हिंदी में बोलते हैं आई थिंक वितरिका, ठीक है। तो ये चीज़ जो है वो आपकी यहाँ पर आ जाती है। अभी डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो बेसिकली ये क्या है, एक डिस्ट्रीब्यूटरी रिवर है बांग्लादेश और असम में। तो waters of Kushiyara pick up tributaries from Manipur, Mizoram और असम, तो यहाँ से ये अपना पानी लेती है। ओके, तो बोल रहे हैं कि इंडिया और बांग्लादेश के बॉर्डर पर ये जो बराक रिवर जो आ रही है ये उससे सेपरेट होती है खुशियारा नदी और सुरमा नदी में। खुशियारा और सुरमा बराक से जो है वो टूट जाती हैं इस तरह से, ठीक है। तो पूरे खुशियारा जो है वो रीज्वाइन करती है सुरमा को, यानी ये दोनों कहाँ मिल रही हैं, मार्कुली में मिल रही हैं। ये कहाँ पर है, बांग्लादेश में, ठीक है। और उसके बाद ये साउथ में फ्लो करती हैं भैरव भैरव बाज़ार जो कि बांग्लादेश में है वहाँ तक, ठीक है। और वहाँ पर इसका नाम कालनी हो जाता है, ठीक है। फिर कालनी जो है वो धानु से मिलती है, ये भी बांग्लादेश में है जो कि सुरमा की एक ब्रांच है, और फिर ये मेघना बन जाती है, जबकि गंगा के मिलने के बाद में ये मेघना, यानी गंगा यानी पद्मा जो है उसके मिलने के बाद में इसका नाम जो है वो मेघना हो जाता है। ओके, अच्छा फैनी रिवर है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फैनी रिवर जो है आप देखिए बेसिकली इसे बंगाली में हम फैनी नोडी बोलते हैं, ठीक है। तो इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर पर आपको ये देखने को मिलती है। इसका ओरिजिन आपको त्रिपुरा में देखने को मिलेगा, ठीक है। और उसके अलावा ये सबरूम टाउन जो है इंडिया का, वहाँ से होकर के गुजरती है और बे ऑफ बंगाल में एंटर करती है बांग्लादेश में, ठीक है। अच्छा, बांग्लादेश से होते हुए बे ऑफ बंगाल में ये गिरती है फैनी रिवर, ठीक है। तो यहाँ ये एग्रीकल्चर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इन लो ये इसके आसपास रहने वाले लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है, ठीक है। यहाँ के लोगों का लाइवलीहुड का सोर्स ही ये नदी है, क्योंकि इसी नदी के किनारे जो है वो ऐसी क्रॉप्स जो है वो उगती हैं। मैत्री सेतु जो है यहाँ पर जो लंबा एक ब्रिज बना हुआ है फैनी नदी के ऊपर, 1.9 किलोमीटर लॉन्ग है, जो कि त्रिपुरा और बांग्लादेश को लिंक भी करता है। ओके, बाकी तीस्ता नदी के बारे में मैंने आपको बताया, सिक्किम के जेमू ग्लेशियर से निकलती है और जाकर के ये ब्रह्मपुत्रा में जुड़ती है, जहाँ पर इसका नाम जमुना हो जाता है। और फिर यहाँ पर गंगा जुड़ने के बाद इसका नाम पद्मा हो जाता है, बराक के जुड़ने के बाद मेघना हो जाता है। तो ये सब आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी कुछ। आप यहाँ पर देख सकते हो कि पूरा का पूरा कैसे ये तीस्ता नदी आई और यहाँ पर जमुना बनी, फिर पद्मा बनी और फिर मेघना बनी। ये सुरमा आ गई आपकी, बराक आ गई, है ना, तो ये आ गई। ब्रह्मपुत्रा की जो है वो और भी कई सारे ट्रिब्यूटरी, जैसे लोहित आ गई, सुबानसरी हो गई, ठीक है, तीस्ता हो गई, बराक या सुरमा हो गई, तो ये सब आती हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो गंगा रिवर है और गंगा नदी आपकी आगे को बढ़ रही है। कोसी नदी आ गई, इसमें गंडक हो गया, घाघरा, गोमती, रामगंगा हो गई आपकी, यमुना आ गई, यमुना की बनास, चंबल और यहाँ पर आपकी आ जाती है बेतवा, ठीक है। ये सब आपने याद रखनी है, ठीक है। सोन आ जाती है, टोंस आ जाती है, ठीक है, केन आ जाती है, तो ये सब जो है वो इसकी ट्रिब्यूटरीज रहती हैं। ओके, बाकी अगर आपको रिवर्स के बारे में कोई भी छोटा सा भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। उसके ऊपर जो है वो एक पूरा लेक्चर मैं यहाँ पर जो है वो ज़रूर अपलोड करूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि गंगा की एक वितरिका गई है, यानी कि एक डिस्ट्रीब्यूटरी गई है हुगली, और हुगली की ट्रिब्यूटरी है दामोदर नदी, ठीक है। तो ये आती है, उसके नीचे ब्राह्मणी आ गई, फिर आपकी फिर आपकी स्वर्ण रेखा आएगी, महानदी आएगी, ठीक है। तो कई सारी नदियाँ और नीचे की ओर को आती जाती हैं, वो पेनिनसुलर रिवर जो है वो हमारी कहलाती है। ओके, चलिए कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइए दक्षिण भारत की गंगा हम किसे कहते हैं, और दूसरी चीज़ कि हम जो लॉन्गेस्ट रिवर है साउथ इंडिया की वो कौन सी है। ओके, तो ये आपने जो है वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। ओके, देखिए कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर दिया करें, इससे मुझे फीडबैक मिलता है। प्लस आप लेक्चर को लाइक कर दें अगर आपको लेक्चर अच्छा लगता है, और कमेंट बॉक्स में अपने आप फीडबैक भी मुझे दे सकते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।